अबी ओमिक्रोन के नए वेरिंट के मामले जो की सामने आते हुए दिखें उसके बाद टेंशन इरप्ट होते हुई नजर आई हैं कल हमने देखा स्वास्ते मंत्राले की तरव से हल्थ मिनिस्ट्री के एक बैठक होती हुए दिखी और आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी दोपहर साड़े तीन बजे उच्छ स्थरिय समीक्षा बैठक इसी मुद्दे पर करने वाले हैं दुनिया भर में कोविड के बढ़ते मामलों से सरकार चिंतित नजर आ रही हैं और इसी अपर जादा डीटेल्स उच्छ स्थरिय जो बैठक होनी वाले हैं उससे जुड़ी जादा डीटेल्स लेकर हमारे सही होगी समीर दिक्षिता हमारे साथ जुड़ गया है समीर बताएं बैठको का दौर शुरू हो चुका है चीन के बाजार में कोविड ने जैसे दस तक दी उसके बाद भारत के बाजार में भी एक इंपाक्ट पड़ा है और अब तो ये टेंशन जो है भारत में इरप्ठ होती हुई नजर आ रही है बैठक से जुड़ी क्या डीटेल्स मिली है हमें दुनिया के तमाम देशों में कोविड के बढ़ते मामलों से भार सरकार भी चिंतित है यही वज़ा है कि अब प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी खुद एक एहम समिक्षा बैठक करने जा रहे हैं दुपहर को होने वाली ये वर्चुल मिटिंग में जिसमें कोविड को लेकर के समिक्षा की जाएगी इसमें सूत्र बता रहे हैं कि स्वास्थ मंतराले के अधिकारी मौझूद होंगे नीती आयोक के अधिकारी मौझूद होंगा जितने तमाम समबंदित मंतराले हैं उनसे वकादा डेटेल रिपोर्ट ली जाएगे कि भारत अभी कितना तयार है, कोविट को लेकर के अभी तक जो स्ट्रेटिजी अपना ही गई है, उसमें क्या कुछ और नए कदम शामिल करने के तयारी की जा सकते है सुत्रों के मताबिक इंटरनेशनल एरपोर्ट पे जो पैसेंजर्स विशेश का जो हौंग कॉंग या सिंगपूर से हो करके आ रही है, उन पर विशेश निगाह है, यहां तक की एरपोर्ट पे इंटरनेशनल पैसेंजर्स की रैंडम सैंपलिंग भी शुरू कर दी गई है, इसके साथ ही साथ ये भी पता चल रहा है कि अब कोविट की जो नीती रही है भारत सरकार की, यानि कि टेस्ट ट्रैक और ट्रीट की नीती उसको और बहतर तरीके से अब अपनाये जाएगा, यानि कि उन जीलों में जहां पर संभावी तोर पे कोई अगर कोविट केस है या जहां पर पॉस्टिविटी दर बढ़ती हुई नजर आ रही है, वहाँ पर एक बार फिर इस नीती को प्रभावी तोर पे लागू किया जागा, इसके अलावा हमने देखा कि दिली सरकार ने भी कोविट के चलते एक एहम समिक्षा बैठक बलाई है, माना जा रहा है कि दिल जो कि स्वास्थ मंतरी है, उन्होंने भी समिक्षा बैठक करी थी, और उसके बाद सरकार की तरफ से साफ तोर पे कहा गया था कि भारत में स्थिती कोविट के चलते नियंद्रित है, लेकिन किसी भी स्थिती से निपटने के लिए सरकार तयार है, और फौरी तोर पे कदम उ जालन करें, और साथी साथ जो कोविट की बूस्टर डोज है, उसका दायरा भी बढ़ा है जाएं। करने वाले इस पर सभी की नजरे रहेंगी, बहराल यहां पर हिदायत यही दी जा रही है, कि सोशल डिस्टनसिंग का फिल से पानंग की आ जाना चाहिए, रैंडम टेस्टिंग भी एरपोर्ट्स पर हो रही है, लोगों बूस्टर डोज क्योंकि सिर्फ 27-28 पिसेंट लोग जनता ही है भारत की जन्होंने बूस्टर डोज लिये हैं, तो बूस्टर डोज लेने की भी यहां पर हिदायत अडवाइस मिनिस्ट्री की तरफ से दी जारी है, और साथ ही यहां पर अगर देखे तो तंत्र का यह भी कहना है कि किसी भी तरह की सिचुएशन से निभी